नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में और रुख करते हैं एक नई योजना की तरफ। इस योजना से भी क्या आप बेटियों को लाभ मिल सकेगा? जी हाँ, तो ये प्रधानमंत्री की योजना है दोस्तों, शादी शगुन स्कीम। जी हाँ दोस्तों, इसके तहत हर वो बेटी को मिल सकेगा 51,000 रुपये की राशि, जिससे कि वो अपने आगे की पढ़ाई कर सकती है और अपने शादी के लिए भी इसको बचा के रख सकती है। तो क्या है ये शादी शगुन स्कीम, क्या है ये शादी शगुन योजना जो कि यहाँ पर प्रधानमंत्री यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया जा रहा है, इसके बारे में जानेंगे। इसके बारे में जानकर आपको बताएंगे कि कहाँ से इसको आप आवेदन कर सकेंगे और कब तक आवेदन करना होगा। दोस्तों इन सब के बारे में सारा डिटेल आपको ऑफिशियल देंगे, इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी। लेकिन एक खबर आई हुई है दोस्तों आज के न्यूज़पेपर के माध्यम से भी, जिसको हम आप तक साझा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों इस वीडियो से देखने से पहले मैंने आपको एक कल भी वीडियो अपडेट किया था बिहार की छात्राओं के लिए। जी हाँ, वहाँ भी 50,000 की राशि अब कर दी गई है और यहाँ पे अब विवाहित छात्राओं को भी इसका फायदा मिल सकेगा। तो क्या इस योजना में जो कि शादी शगुन योजना है, इसमें भी विवाहित महिलाओं को फायदा मिल सकेगा या नहीं, इसके बारे में जानेंगे हम इस वीडियो के माध्यम से। तो लेकर चलते हैं सबसे पहले तो आपको उस न्यूज़ अपडेट पे जो कि आपको यहाँ पर दी गई है दोस्तों। जी हाँ, आप देख सकते हैं इस योजना के तहत दोस्तों शादी शगुन स्कीम के तहत मिलेंगे 51,000 रुपये की राशि। दोस्तों किसको मिलेगी ये राशि, तो सबसे पहले जानते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और उसके बाद कैसे आवेदन करना है इसके लिए, और आवेदन करने के लिए क्या-क्या दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट चाहिए आपको। तो आप इस वीडियो को अंततः देखेंगे जरूर और पूरी जानकारी लेंगे, तभी आप इसके लिए आवेदन करने के लिए आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो ये उन छात्राओं के लिए है जो कि अल्पसंख्यक समुदाय से हैं। जैसे कि अल्पसंख्यक समुदाय में बहुत सारी कैटेगरी आती है, मुस्लिम हो गई, सिख कम्युनिटी हो गई, और भी बहुत सारी कम्युनिटी हैं जो कि अल्पसंख्यक समुदाय में आती हैं। लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे देखा जाए तो जो मुस्लिम समुदाय है उनकी जो, अ, लड़कियाँ हैं यानी कि जो बेटियाँ हैं, ये कह सकते हैं कि उच्च शिक्षा से वंचित रह जाती हैं। जी हाँ, अपने, अ, खराब स्थिति के चलते कह लें या गरीबी के चलते कह लें, तो उनके चलते ये आर्थिक सहयोग ना होने के चलते वो अपने आगे की पढ़ाई भी नहीं कर पाती हैं और उनकी शादियों में भी दिक्कतें होती हैं। तो बहुत सारे जो छात्र छात्राएं हैं उनकी शादी बचपन में ही कर दी जाती है। तो ये समुदाय को आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री ने एक शादी शगुन योजना के तहत एक लॉन्च किया है, एक योजना। इस योजना में क्या बातें कही गई हैं इसके बारे में जानते हैं।
गरीबी रेखा से नीचे अल्पसंख्यक समुदाय की बेटियों को मिलेगा योजना। तो आप अगर गरीबी रेखा से नीचे हैं, यानी कि बहुत सारे लोग बीपीएल कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, तो अगर इस कैटेगरी से भी नीचे हैं तो आपको इसका लाभ मिल सकेगा। क्योंकि देखिए केंद्र सरकार ने अल्पसंख्यक समुदाय को लड़कियों के लिए PM शादी शगुन योजना की शुरुआत की है। इस योजना को अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों के में उच्च शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ही इसको आगे लेकर आया गया है। इस योजना के तहत शादी से पहले स्नातक की पढ़ाई पूरी करने वाली अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों को केंद्र सरकार इक्यावन हजार रुपये देगी। तो अगर आपकी शादी नहीं हुई है और आपने यहाँ पे शादी से पहले अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो देखिए आपकी शादी तक की खर्चे यानी कि इक्यावन हज़ार रुपये ये आपको केंद्र सरकार देने जा रही है। तो अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों को केंद्र सरकार ये इक्यावन हज़ार रुपये देती है। अब आपको बता दें कि अल्पसंख्यक समुदाय में विशेष तौर पर जो मुस्लिम समुदाय हैं उनकी लड़कियों में उच्च शिक्षा की स्थिति काफ़ी ख़राब है। उनके आर्थिक सहयोग और समाज में बराबरी का हक दिलाने के लिए प्रधानमंत्री शादी अनुदान एक प्रयास चलाया गया। आप लोगों को पता होगा प्रधानमंत्री साधु शादी अनुदान प्रयास चलाया गया, जो कि इन समुदाय के लिए, जो कि मुस्लिम कम्युनिटी हैं, उनको ये बढ़ावा देने के लिए, उनकी लड़कियों को, उनकी जो बेटियां हैं। यहाँ पे दोस्तों एक बात बता दें कि ये इक्यावन हज़ार रुपये जो सरकार दे रही है ये उन छात्राओं को देगी जिन छात्राओं ने अपनी शादी से पहले ग्रेजुएशन कर रखा है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है, चीज़ें समझ लीजिएगा पहले। अल्पसंख्यक समुदाय की जो लड़कियों में उच्च शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ये शुरू किया गया है। तो आप उच्च शिक्षा की ओर तरफ जा सकती हैं, यानी कि ग्रेजुएशन कर सकती हैं, बी बी टेक कर सकती हैं, मास्टर्स कर सकती हैं, ठीक है। तो यह योजना जो है दोस्तों शादी के पहले, तो यहाँ देखिए योजना के तहत शादी से पहले स्नातक की पढ़ाई पूरी करने वाली अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों को केंद्र सरकार इक्यावन हज़ार रुपये देगी, यानी कि आपका ग्रेजुएशन हो जाना चाहिए, उन्हीं को यह मिलेगा। तो अल्पसंख्यक समुदाय विशेष तौर पर मुस्लिम समुदाय की यहाँ पे चर्चा हुई है, तो यहाँ पे उनको बराबरी का हक दिलाने के लिए भी चर्चा हो रही है। PM शादी अनुदान एक प्रयास, ठीक है, इसके लिए कौन होगा योग्य, तो आइए जानते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। शादी अनुदान योजना में वे लोग हिस्सा ले सकते हैं जो कि पहली चीज़ तो गरीबी रेखा से नीचे आते हैं, पहली चीज़, जिनकी वार्षिक आमदनी सत्तावन हज़ार रुपये हो, यानी कि उनकी फैमिली की इनकम जो है वो सत्तावन हज़ार है, ये दूसरा क्राइटेरिया है। ये सत्तावन हज़ार से ज़्यादा होगा तो आप क्राइटेरिया से बाहर हो जाएंगी। अन्य पिछड़ा जाति के लोगों को आवेदन करने के लिए ऑनलाइन जाति प्रमाण पत्र का क्रमांक को शादी अनुदान योजना के आवेदन फॉर्म में उल्लेख करना होगा। अगर आप शादी अनुदान से यहाँ पे शादी करना चाहती हैं तो अन्य पिछड़ी जाति जो कि बहुत सारे उसमें भी कैटेगरी होती है, ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी भी होती हैं, तो जो ओबीसी में आती हैं महिलाएं, उनको अपना एक प्रमाण पत्र बताना होगा कि वो ओबीसी कैटेगरी से आती हैं और उसका क्रमांक जो है, ओबीसी का जो क्रमांक होता है वो शादी अनुदान योजना के आवेदन फॉर्म में उल्लेख करना होगा, अनिवार्य है, आपको बताना होगा। तो आप ओबीसी वाले जो भी छात्राएं हैं इसका फ़ायदा उठा सकती हैं अन्य पिछड़ी जाति के लोगों के आवेदन के लिए। ध्यान से सुन लीजिएगा, ये सिर्फ यहाँ पे अल्पसंख्यक की ही बात की जा रही है, यह नहीं सोच लीजिएगा कि आप हिंदू जो छात्राएं हैं उनके लिए भी है, नहीं, ये अन्य अछड़ा पिछड़ी जाति जो बोला गया है ये अल्पसंख्यक के लिए ही बोला गया है। दोस्तों विवाह के लिए देखिएगा, ये चौथा अपडेट है यहाँ पे। विवाह के लिए किए गए आवेदन में बेटी की उम्र शादी की तक 18 साल और होने वाले जो वर हैं उसकी 21 साल अनिवार्य है। अगर आप यहाँ पे विवाह के लिए आवेदन कर रहे हैं अपनी बेटी का, तो उसका उम्र कम से कम 18 साल होना चाहिए और वर का उम्र 21 साल होना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, तभी आप इसका फायदा मिल सकेगा। इक्यावन हज़ार रुपये की राशि आपको सरकार के द्वारा दे होगी। शादी अनुदान योजना एक परिवार केवल दो पुत्रियों का होना ही मान्य होगा। जिनके घर में दो पुत्रियां हैं उन्हीं को इसका फायदा मिल सकेगा। ये पांचवा अपडेट है यहाँ पे। तो ये पांच अपडेट जो कि क्राइटेरिया है उनका, ये यहाँ पे आवेदन करने का, तो दो ही बेटियां होनी चाहिए, उन्हीं को इसका लाभ मिल सकेगा। अच्छा, बहुत सारे छात्र पूछेंगे कि क्या बेटी को भी काउंट किया जाएगा, तो नहीं, सिर्फ दो बेटी हो तो चलेगा, ठीक है। अगर बेटा भी है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बेटी दो होनी चाहिए, उन्हीं को इसका लाभ मिलेगा। ऐसा नहीं कि आप बेटी तीन चार हैं तो उनको ये लाभ मिल पाएगा, नहीं, यहाँ पे ये क्राइटेरिया फेल हो जाएगा और वो नहीं कर पाएंगे आवेदन। अच्छा, क्या प्रोसेस है भाई आवेदन करने का? तो आपको सबसे पहले तो इस वेबसाइट पे जाना होगा, जो कि मैंने आपको यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले दिखलाया, मौलाना आज़ाद फाउंडेशन एजुकेशन फाउंडेशन, और यहाँ पे जाकर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा दोस्तों, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करते समय ध्यान दीजिएगा, मैं बताऊंगा प्रोसेस आपका इसका अभी यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बोली जा रही है। तो आपको नई पंजीकरण का विकल्प दिखाई देगा। इस विकल्प में नीचे जाति के अनुसार दिए गए विकल्प में एक विकल्प को चुनना होगा कि किस जाति से आप बिलोंग करते हैं, फिर उस पर क्लिक करना होगा। आवेदन फॉर्म खुलेगा जिसके आवेदक का नाम, आधार नंबर, बेटी की शादी की तारीख आदि की को भरना भी होगा। सभी जानकारी भरने के बाद सबमिट कर देना होगा। तो ये एक प्रोसेस हो गया आपको आवेदन करने का। आप लोग कमेंट बॉक्स में जब कमेंट करेंगे और कम से कम यहाँ पे 500 कमेंट आएंगे तो मैं इसका फॉर्म भी भर के बताऊंगा, ठीक है। लेकिन कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा आने चाहिए, ठीक है दोस्तों, ध्यान ध्यान रखेंगे। तो इसके बाद आपको बता दें कि सबमिट करना होगा और फाइनली आपका सबमिशन हो जाएगा। आवेदन के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, तो जाति प्रमाण पत्र एक तो होना चाहिए आपका, आय प्रमाण पत्र जो कि सत्तावन हज़ार से कम का होना चाहिए, आधार कार्ड जो कि आपका होना चाहिए खुद का, पहचान पत्र जो भी यहाँ पे है, आधार कार्ड, पहचान पत्र, बैंक खाता, मोबाइल नंबर और आवेदक का शादी प्रमाण पत्र, अगर मतलब शादी हो चुकी है यह, क्योंकि यहाँ पे एक तो क्राइटेरिया ये भी दी गई है कि शादी से पहले स्नातक हो और उनका यह शादी के बाद अगर स्नातक हो तो ये अमान्य हो जाएगा। तो शादी का आवेदन पत्र भी यहाँ पे देना होगा, आवेदक का शादी प्रमाण पत्र और पासपोर्ट साइज फोटो ये आपको लगेंगे यहाँ पे। तो ये फ़ायदा जो है दोस्तों उन छात्राओं को भी है जिनकी शादी हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि वो भी उच्च शिक्षा के लिए यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं भाई, और उनका ग्रेजुएशन जो है शादी से पहले अगर हो गया है तो उनको ये फ़ायदा मिलेगा। तो क्राइटेरिया समझ गए आप लोग यहाँ पे, ये इंपॉर्टेंट है। तो जो शादीशुदा है उनको भी इसका लाभ मिल सकेगा, इक्यावन हज़ार रुपये तक की राशि। ये शादी शगुन स्कीम जो कि प्रधानमंत्री यह योजना के तहत इसको लाया गया है और PM शादी अनुदान एक प्रयास के तहत इसको लाया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको ये सारे डिटेल अपडेट किए हैं जो कि शादी शगुन योजना के तहत आपको इक्यावन हज़ार जी हाँ छात्राओं को मिल सकेगा। चाहे आप शादीशुदा हैं यानी कि विवाहित हैं या फिर विवाहित नहीं भी हैं तो भी आपको उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए राशि दी जा सकती है। तो आपको अगर इसका फॉर्म यानी कि रजिस्ट्रेशन वगैरह सब कुछ पता करना है कि कैसे भराएगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। 500 से ऊपर कमेंट आए तो इसका वीडियो एक ज़रूर बनाया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।